हेलो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं एकदम समर स्पेशल भाजी जो कि छत्तीसगढ़ का फेवरेट है। घरों घर में इसे बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। बच्चे हो बड़े हो सभी का फेवरेट होता है दोस्तों। ये देखिए, ये है बोहार भाजी जो इस तरह से दिखता है और सब्जी बनने के बाद देख सकते हैं कितना स्वादिष्ट सब्जी बनता है। वैसे मैंने इसकी कई तरह की वैरायटी सब्जी इसका ऑलरेडी अपने चैनल में डाल रखा है, नहीं देखे हैं तो बोहार भाजी प्ले लिस्ट को ज़रूर चेक कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, यह देखिए बोहार भाजी। ये बोहार भाजी का ये जो होता है दोस्तों, ये उसका फूल है और ये थोड़ा बहुत पत्ती है, पत्ती पत्ती का भी सब्जी बनता है और ज़्यादातर टेस्टी इसका जो फूल है वो लगता है। और इसका जो फल होता है दोस्तों, उसके लसोड़ा बोला जाता है, उसका बहुत ही स्वादिष्ट अचार भी बनता है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बोहार भाजी की स्वादिष्ट सब्जी। तो देखिए दोस्तों, इसे पहले हम ऐसे भाजी को तोड़ लेते हैं। इसका अगर पत्ता अगर है तो पत्ते को ऐसे दो तीन टुकड़ों में आप इसे हाथों से ही तोड़ सकते हैं, काटने की ज़रूरत नहीं है। और जो इसका जो हार्ड हार्ड जो डंडी है उसे हम अलग कर लेते हैं फूल से। तो सभी भाजी को हम ऐसे ही साफ़ कर लेते हैं। मार्केट में इजीली आजकल मिल जाता है, शहर में थोड़ा सा महंगा मिलता है पर गांव में सस्ता मिल जाता है दोस्तों। मार्केट में तो थोड़ा महंगा मिलता ही है शहर में, क्योंकि बहुत कम मिलता है। और ये देखिए, सभी को हम अच्छे से तोड़ लिए, इसका जो मोटा डंडी है उसे, और पत्ते को ऐसे थोड़ा सा हाथों की सहायता से इसे तोड़ लिए हैं। और इसे हम अच्छे से साफ़ पानी में दो से तीन पानी अच्छे से धो लेते हैं। तो ये देखिए, मैं इसे दो तीन पानी धोने के बाद इसे एक छलनी में डाल देती हूँ, जिससे कि इसका पानी जो है सारा निकल जाए। इसे ज़्यादातर दोस्तों खट्टे में बनाया जाता है, इसे इमली के साथ भी बनाया जाता है। और कोई अगले वीडियो में आपको इमली के साथ बनाने बताऊंगी। आज हम इसे बनाएंगे दही या फिर मही के साथ। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने इसे धो लिया है। धोने के बाद इसे कुकर में मैं डाल देती हूँ। कुकर में अगर नहीं बनाना है तो कढ़ाई में आप इसे उबाल सकते हैं। तो कुकर में डाल दी हूँ। यहाँ पर भीगा हुआ चना दाल डाल रही हूँ, कटे हुए टमाटर और कटे हुए प्याज डाल रही हूँ। सभी सामग्री को हमें डाल के उबालना होता है। अगर आप इसे कढ़ाई में उबाल रहे हैं तो कढ़ाई वाला भी मैंने प्रोसेस जो है कैसे करना है ये वीडियो डाल रखा है दोस्तों, ज़रूर चेक कीजिएगा। यहाँ पर हल्दी और नमक डालकर हम ढक्कन को बंद कर देते हैं। पानी बिल्कुल भी हमें इसमें नहीं डालना है, क्योंकि भाजी में और टमाटर प्याज में भी पानी है। और इसे दो सीटी लगाने के बाद देखिए ये इस तरह से दिखता है। इसे हम खट्टे में बनाएंगे। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है मही या फिर आप दही, जो खट्टा आपको बनाना है वो आप यहाँ पर ले सकते हैं। इसमें थोड़ा सा मतलब आधा चम्मच करीब बेसन डालकर मैं फेंट ली हूँ, क्योंकि कभी-कभी दही या मही का फटने का डर होता है खट्टे में, जो इसीलिए मैं थोड़ा सा डाल देती हूँ। और यहाँ पर डाल दी हूँ सरसों का तेल, और सरसों का तेल में डाल देती हूँ यहाँ पर कटा हुआ लाल मिर्च और हरा मिर्च। जितना तीखा आपको खाना है इसके अनुसार से आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक बड़ा कटा हुआ प्याज है, इसे आप चाहे तो छोटे टुकड़ों में, ज़्यादातर बड़े-बड़े टुकड़ों में ज़्यादा अच्छा लगता है, तो मैं इसी तरह से काटी हूँ। प्याज इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डालते हैं दोस्तों, तो जिससे इसका टेस्ट ज़्यादा बढ़ जाता है भाजी का।
तो यहाँ पर प्याज थोड़ी देर हम भून लेते हैं और भूनने के बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा करीब आधा कप के करीब पानी डाल रही हूँ, जिससे कि इसका जो टेम्परेचर है वो नॉर्मल हो जाए, क्योंकि अभी हम यहाँ पर दही या फिर मही जो भी आपको खट्टा डालना है वो यहाँ पर फटने का डर होता है। तो अगर आप इसका टेम्परेचर थोड़ा नॉर्मल कर लेते हैं तो फिर फटने का डर नहीं होता है। और इसे डालने के बाद अच्छे से हम इसे थोड़ा देर ऐसे में मतलब चम्मच की सहायता से ऐसे गोल गोल घुमाते रहते हैं, जिससे कि फटे नहीं हमारा दही जो है या मही जो भी हमने खट्टा डाला है। तो यहाँ पर मैं मही डाली हूँ दोस्तों, मही में भी बहुत अच्छा लगता है और दही में भी अच्छा लगता है, किसी में भी बनाइए। और इसे देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हल्दी पाउडर और डाल देती हूँ, क्योंकि कलर इसका अच्छे से हल्दी डालने से इसका कलर ज़्यादा अच्छा आता है, क्योंकि भाजी में ऑलरेडी हमने डाला था। तो यहाँ पर थोड़ा सा और डाल दी हूँ। और यहाँ पर अब मैं डाल देती हूँ जो हमने भाजी जो उबाल के रखा है उसे हम डाल देते हैं और इसे अच्छे से हम मिला लेते हैं। और मिलाने के बाद इसे हमको बस इसका जो पानी जो हमारा दिख रहा है उसको सूखते तक आपको पकाना है। जब ये पानी अच्छे से सूख जाए तो आप गैस को बंद कर दीजिए। है ना बहुत आसानी से बनाना। अब इसे आप किसी के साथ भी खाइए, रोटी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए दोस्तों, सभी में परफेक्ट लगता है। और इसे आप चाहे तो आप ऐसे ही खा सकते हैं या ऐसे भी आप खाइए, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो कैसा था आज की रेसिपी कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलना। तो चलिए हम अगले वीडियो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ऐसे ही यूनिक रेसिपी देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अगली रेसिपी में इसकी एक और वैरायटी शेयर करूँगी। तो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।